जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 8 का Ardhvarshik pariksha जो 30 तारीख को आप लोगों को होने जा रहा है उसके लिए साइंस का मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल सेट 5 लेकर आए हैं। इसके पहले भी 4 सेट सिर्फ साइंस का अपलोड हो चुका है, सोशल साइंस का अपलोड हो चुका है, इंग्लिश का अपलोड हो चुका है, हिंदी का अपलोड हो चुका है, सारे विषय का। और ये सभी आप लोगों को मिलेगा आपके प्लेलिस्ट पर। प्लेलिस्ट पर जाने का दो तरीका है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है या नहीं तो इस वीडियो के लास्ट में भी आपको दिखेगा, वहां पर भी क्लिक करके आप जा सकते हो। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल, जीवों में उत्तरजीविता के लिए आवश्यक क्या है? तो जीवों में उत्तरजीविता के लिए जनन जो है आवश्यक होता है, यानी कि पीढ़ी दर पीढ़ी आगे को, अपनी पीढ़ी को आगे बढ़ाने के लिए। जो जीव शिशु को जन्म देते हैं उन्हें क्या कहते हैं? यानी कि जो भी जीव शिशु को जन्म देगा, जैसे जानवर हो देता है, इंसान देता है, तो वो क्या कहलाता है? तो जरायुज कहलाता है। जो जन्म देगा जरायुज, जौ से जन्म, जौ से जरायुज, ठीक है, इस तरह से याद रखिएगा, एग्जाम में आएगा तो देख लिख लीजिएगा। जो जीव शिशु को जन्म ना देकर अंडे देता है उसको क्या कहते हैं? तो जो जीव शिशु को जन्म ना देकर अंडे देगा उसको अंड प्रजक कहा जाता है। अच्छा सवाल है, एग्जाम में पूछता है तो इसको इग्नोर मत कीजिएगा। इस चित्र में कौन सी विधि हो रहा है, ये सवाल एग्जाम में कई बार आ चुका है, तो इसको इग्नोर बिल्कुल भी मत कीजिएगा। इसको मुकुलन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मुकुलन बोलते हैं। नेक्स्ट जो सवाल है हमारा, निम्न में से कौन सा जंतु जरायुज है आपको बताना है, यानी कि जन्म देने वाला। मनुष्य, मुर्गी, कौवा, बत्तख। तो कौन देता है? मनुष्य। यहाँ पर हमने आपको इसलिए ट्रिक से याद करवाया था कि जौ से जरायुज, जौ से जन्म, ठीक है, याद कर लीजिएगा। मानव के नर युग्मक को क्या कहते हैं? अब जो मानव है उसका जो नर युग्मक होगा उसको क्या कहेंगे? तो शुक्राणु। नर का जो युग्मक होता है उसको शुक्राणु कहा जाता है। निम्नलिखित में से किस जीव में बाह्य निषेचन होता है, यानी कि बाहरी बाहरी निषेचन होता है, कौन से जीव में होता है? तो मेंढक में होता है बाह्य निषेचन, ठीक है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किस जीव में कायांतरण होता है? तो कौन से जीव में कायांतरण होगा? तो रेशम के कीट में क्या होता है? कायांतरण होता है, याद रखना है। आंतरिक निषेचन कहाँ होता है? तो आंतरिक निषेचन जो होगा मादा के शरीर में होता है। आंतरिक निषेचन कहाँ होता है? मादा के शरीर में होता है। अगला सवाल है हमारा, मादा युग्मक तथा नर युग्मक के संयोजन की विधि क्या कहलाती है? तो मादा युग्मक और नर युग्मक की जो संयोजन की विधि है वो क्या कहलाएगी आपको बतानी है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन ए निषेचन कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट जो सवाल है हमारा कि एक युग्मक में पाए जाने वाले केंद्रकों की संख्या क्या होती है? तो एक युग्मक में पाए जाने वाले केंद्रकों की जो संख्या होती है वो एक ही होती है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, विखंडन के द्वारा जनन निम्नलिखित में से किस जीव में होता है? तो ये जो जनन होता है ये कौन से जीव में होता है? तो अमीबा में होता है विखंडन के द्वारा, ठीक है। मादा जनन अंग है कौन? यहाँ पे मादा जनन अंग है पहचानना है आपको। तो गर्भाशय जो है यहाँ पे ये मादा में होता है। वृषण किस में होता है? पुरुष में। शुक्राणु किस में पाया जाता है? पुरुष में। सीसन किस में होता है, जिससे हम लोगों का जो है यूरिन निकलता है, तो ये पुरुष में, लेकिन गर्भाशय किस में होता है? महिला में, ठीक है। चलिए, लैंगिक जनन में भाग लेते हैं, कौन लैंगिक जनन में भाग लेगा ये बताना है। तो एक नर और एक मादा, जब लिंगों का जनन होगा, लैंगिक जनन होगा, तो वहाँ पे एक नर और एक मादा का होना जरूरी है। मादा जनन अंग में क्या होता है ये आपको बतानी है। तो इसमें जो होगा एक जोड़ी अंडाशय पाया जाता है, मादा जनन अंग में एक जोड़ी अंडाशय होगा, ठीक है। तो इसके साथ ही कुछ फिल इन द ब्लैंक्स को भी देखकर जाना होगा, क्योंकि यहाँ से भी आपका जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाकर पूछ लेगा। तो यहाँ पर जैसे पहला सवाल है आपका, जंतुओं में नर युग्मक डैश कहलाता है, तो शुक्राणु कहलाता है। क्या कहलाएगा? शुक्राणु, यहाँ पे भर लीजिएगा। दूसरा सवाल है, मादा युग्मक और तथा नर युग्मक के संलयन से डैश बनते हैं, तो युग्मनज बनते हैं। क्या बनते हैं? युग म न ज, युग्मनज बनते हैं, ठीक है। कहाँ? ये दो नंबर में भरिएगा, तीन में मत भर दीजिएगा। तीसरा में क्या बोला है, युग्मनज विकसित होकर डैश का निर्माण करते हैं, तो भ्रूण का निर्माण करते हैं। किसका करते हैं? तो भ्रूण का निर्माण करते हैं, ठीक है। वह जनन जिसमें मात्र एक जीव की आवश्यकता होती है क्या कहलाती है? तो निषेचन, निषेचन नहीं, अलैंगिक, क्या हो जाएगा? अलैंगिक जनन कहलाएगा। क्या कहलाएगा? अलैंगिक जनन कहलाएगा, ठीक है। क्वेश्चन पाँच पे आता है, अंडाणु और शुक्राणु के संलयन को क्या बोलते हैं? तो निषेचन बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलेंगे? निषेचन बोलेंगे। विशेष परिवर्तन के साथ शिशु का वयस्क में परिवर्तन होना क्या कहलाता है? तो ये कायांतरण कहलाएगा। क्या कहलाएगा? कायांतरण। क्या कहलाएगा? कायांतरण कहलाएगा। ये भरना है आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स में। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर सेवन पे आइए, कह रहा है आपसे प्रथम क्लोन भेड़ का नाम क्या था? तो प्रथम क्लोन भेड़ जो था उसका नाम था डॉली। क्या नाम था? डॉली नाम था, ठीक है। भ्रूण की वह अवस्था जिसमें सभी शारीरिक भागों की पहचान हो सके डैश कहलाता है, तो क्या कहलाता है? गर्भ। क्या कहलाएगा? गर्भ। मनुष्य में डैश निषेचन होता है, तो मनुष्य में आंतरिक निषेचन होता है। कैसा निषेचन होता है? आंतरिक निषेचन होता है, मनुष्य में आंतरिक निषेचन होता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका निषेचन के बाद डैश विभाजन होकर भ्रूण विकसित होता है, तो युग्मनज, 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 ठीक है। तो आशा करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। हमारे वीडियोस को और हमारे चैनल को प्रमोट किया था मुरली ने धनबाद से, नगमा ने बोकारो से, पूजा ने धनबाद से और रोजी ने चाईबासा से और अजय ने पलामू से। यदि आप भी हमारे वीडियोस को सपोर्ट करना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में अपना नाम और अपने ज़िला का नाम बिल्कुल लिखना ना भूलें। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। Thank you.